हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हैं काजल की किचन। तो आज फिर काजल आपके सामने नई रेसिपी लेके हाजिर हुई है। तो चलिए बनाते हैं अपनी नई और एक यूनिक सी रेसिपी। वैसे तो आपने शिमला मिर्च कई तरह से भर के बनाई होगी, बट एक बारी मेरे तरीके से बना के देखिए, उंगली आप चाटते रह जाओगे। जैसे मैंने ये शिमला मिर्च भर के बनाई है, तो आप भी एक बार ज़रूर बना के देखना शिमला मिर्च कैसे ये बनाएंगे। तो आगे चल के देखते हैं इसकी पूरी रेसिपी। तो देखिए कुकर के अंदर मैंने पानी चढ़ा के जो है ऑन कर दिया है गैस को। तो आप आप बोलोगे कि आलू उबालना बता रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो आलू के अंदर जो इतना मिट्टी होता है, इसको हमें अगर साफ करके अगर हम कुकर में डालते हैं तो उसका जो एक बेनिफिट होता है मैं आपको बताऊंगी। पूरी वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, स्किप किए बिना। तो मैं आपको एक तीन चीज़ें ऐसी बताऊंगी जिससे जो है शिमला मिर्च जो भरने वाली है वो बहुत टेस्टी बनती है, बहुत यूनिक सी रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ। तो इसको मसल मसल के हम धो लेंगे। तो देखिए धो के कितने साफ़ हो गए हैं। तो आलू को ज़्यादा जल्दी से उबालने के लिए इसको हम इससे कट कर लेते हैं, जिसके कारण जो है आलू हमारे जल्दी से उबल के जो है वो रेडी हो जाते हैं। तो एक एक करके हम सारे अपने आलू को कुकर के अंदर डाल देंगे। तो फटाफट से थोड़ा सा हम इसके अंदर नमक डाल देंगे और इसकी लिड लगा के इसके अंदर एक सीटी हम लगाएंगे। तो देखिए सीटी हमारी लग चुकी है फटाफट से। तो जल्दी जल्दी आपको वीडियो दिखानी होती है तो इसलिए मुझे थोड़ा सा जल्दी करना पड़ता है। तो देखिए गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसको नॉर्मल टेम्परेचर पर जब ये आ जाएगा तो इसको हम खोल के ओपन करके आलू को निकाल लेंगे। तो आलू को देखिए मैंने निकाल लिया है। अब धोने से क्या हुआ ना कि जो हमने काटे थे ना तो इनके अंदर जो है मिट्टी वो नहीं गई है। तो एक एक करके हम आराम से आलू को छील लेते हैं। धो के अगर हम नहीं डालते ना, कोई कोई क्या होता है बिना धोए जो है आलू को डाल देता है। उससे क्या होता है ना, कभी कभी हमारे जो आलू है ना वो ओवर बॉयल हो जाते हैं, जिसके कारण उनके अंदर जो है वो मिट्टी भर जा भर जाती है और हमें थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। क्योंकि अगर हम साबुत भी आलू भरते हैं, देखिए ऐसे जैसे कट के मैं आपको दिखा रही हूँ, तो ऐसे ही ऐसे इसके अंदर मिट्टी ना भरे, तो इसलिए मैंने वो आलू को वॉश किया था। आप बोलोगे कि आलू तो साबुत अगर हम बनाएंगे उबालेंगे तो भी मिट्टी नहीं जाएगी, बट कभी कभी साबुत में भी ऐसे फूट जाता है आलू आलू उबालते टाइम, और इससे क्या होता है हमारे आलू में मिट्टी घुस जाती है। तो देखिए मैंने सारे आलू को छील कर जो है साइड रख लिया है और ये ऐसा कुछ नहीं है, सारी साफ़ है शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को हम ऐसे कट लगा लगा के जो है इसका ऊपर का पोर्शन निकाल लेंगे। थोड़ा आराम से कटेंगे क्योंकि इधर उधर चक्कू जो है वो चला जाता है। तो देखिए शिमला मिर्च अच्छी है हमारी, तो इसके अंदर जो भी दिक्कत हो अच्छे से देख लेना, तो उसको सारा साफ़ कर देंगे हम। तो एक एक करके जो है हम अपनी सारी शिमला मिर्च जो है वो रख लेंगे और इसको फेंकना नहीं है, इसको ढक्कन लगा के, इसका कैप लगा के मतलब कि हम इसको ऐसे रख के भी बना सकते हैं। तो एक एक करके मैं ऐसी ही सारी शिमला मिर्च जो है कट कर लूँगी।
सारी शिमला मिर्च को हमें प्यार से ही कट कर लेना है और इसको हटा के जो है इसका जो ऊपर का कैप है वो साइड कर देंगे। और जो इसके अंदर का जो पोर्शन होता है इसको नाइफ की मदद से जो है हम सारा जो है इसको निकाल के एक साइड कर देंगे। तो सारी शिमला मिर्च हम ऐसे कर लेंगे। देखिए सारा मैं इसको निकाल देती हूँ। तो देखिए सारी शिमला मिर्च जो है मैंने खाली करके रख दी है। देखिए ये काला काला दिख रहा है ना, वो कुछ है नहीं, कोई कीड़ा वगैरह नहीं है, मैंने चेक कर लिया है। बस वो थोड़ा सा दाग लगा हुआ है, वो हटा देंगे जब हम फिल करेंगे इसके अंदर। तो देखिए कितने अच्छे से जो है शिमला मिर्च हमारी खाली होके रख दी है और ये मैंने एक साइड रख दी है। तो अब मैं, अब काटूँगी मैं दो प्याज। तो प्याज आप बोलोगे कि प्याज कैसे वो करनी है, तो मैं दिखाती हूँ आपको बिल्कुल फाइन हमको चॉप करनी है प्याज। तो प्याज को मैंने छील लिया है और प्याज को मैंने धो के रख दिया है। तो इसका ऊपर का जो पोर्शन है वो थोड़ा कट कर देंगे और मैं आपको दिखाती हूँ बिना चॉपिंग बोर्ड के भी आप कैसे चॉप कर सकते हो। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ऐसे बारीक बारीक जो है इसके अंदर कट लगाने हैं लंबे लंबे। देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ। तो इसको अगर आप ऐसे काटोगे ना तो बहुत फाइनल चॉप ये कट जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो इसलिए मैंने आज आपको प्याज आपके सामने काटी है, नहीं तो और जो मैं आपको दिखाती हूँ वीडियो उसके अंदर मैं पहले ही काट के रख लेती हूँ, तो जल्दी जल्दी ताकि आपका काम हो जाए। तो इसलिए आप सोच रहे हो ना क्या है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। जो ये प्याज अब मैं ऐसे काट रही हूँ तो आप देखना इधर का पोर्शन मैं नहीं काट रही, तो जिसके वजह से जो है ना वो हमारी जो बिल्कुल लाइन है और पतली पतली जो हमारी प्याज कटने के लिए रेडी हो जाती है। तो ऐसी हम सारी प्याज को काट लेंगे। तो अब मैंने रख दिया है पैन। पैन के अंदर मैंने एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाला है। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है हम जो है सारे आलू को साइड करके जो है हम इसके अंदर फोड़ लेते हैं, मतलब कि दबा देते हैं। मैं पता नहीं क्या क्या बोल जाती हूँ, आप समझ जाए करो। इसको मतलब कि थोड़ा सा मैश कर लेते हैं हाथ से दबा के सारी चीज़ को। देख रहे हो ना आप मेरी प्याज कितने बारीक से मैंने काट के रखी है, कितनी बारीक कटी है। तो इसको जो है हम हाथ से दबा देंगे आलूओं को। देखिए ऐसे करके सारे आलू को कितने सॉफ्ट से ये उबल गए हैं। तो इसको हमें अच्छा सा इसका जो है मिक्सचर बना के रेडी करना है, जो हम भरेंगे शिमला मिर्च के अंदर। तो देखिए सारे आलू मैंने ऐसे फोड़ दिए हैं हाथ से ही। आप चाहे तो चम्मच से भी फोड़ सकते हो, हाथ आपके साफ ही हैं, हमें पता ही है हम धो के हर चीज़ खाना वाना बनाते हैं, तो इसीलिए। तो हमारा तेल जो है गरम हो गया है, तो मैं इसके अंदर डाल दूँगी हींग, देखिए, और डाल दूँगी जीरा। हींग जीरा थोड़ा सौते होगा, मैं डाल दूँगी इसके अंदर हमारी प्याज। प्याज को थोड़ा सा हमें सौते करना है, पाँच मिनट के लिए इसको हम सौते करेंगे प्याज को, देखिए। और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, इसके अंदर हम डाल देंगे।
लहसुन अदरक को भी ऐसे ही थोड़ी देर के लिए हमें सौते करना है। पता नहीं आज कैसे मेरा हाथ हिल रहा है, समझ नहीं आ रहा। तो इसको थोड़ा सा सॉफ्ट होने के लिए रख देंगे। तो मैं आपको जब तक ये सॉफ्ट हो रही मैं आपको मसाले दिखा देती हूँ। स्वाद के अनुसार मैंने इसके अंदर नमक लिया है। वन टेबल स्पून मैंने इसके अंदर सब्जी मसाला लिया है। वन टेबल स्पून ही मैंने इसके अंदर कोरिएंडर पाउडर लिया है। ये मैंने कस्तूरी मेथी ली है। हाफ टेबल स्पून मैंने चाट मसाला लिया है। हाफ टेबल स्पून ही मैंने गरम मसाला लिया है। थोड़ा सा मैंने काला नमक लिया है। थोड़ा सा हाफ टेबल स्पून ही मैंने जिंजर गार्लिक का वो लिया है पाउडर, और एक चम्मच मैंने लाल मिर्च ली है। हाफ टेबल स्पून ही मैंने हल्दी ली है। तो मैं इसको इसके अंदर जो है सारे मसाले ऐड कर दूंगी। आप मसालों का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और वैसे अगर आपके पास जिंजर गार्लिक का पेस्ट का मतलब पेस्ट हमने डाल दिया है, तो अगर आपके पास वो सूखा वाला नहीं है तो कोई बात नहीं, उसको आप स्किप भी कर सकते हो। तो देखिए सूखा सूखा हो रहा है ना, तो थोड़ा सा हम इसके अंदर ऐड करेंगे पानी, ताकि मसाला भी अच्छे से पक जाए हमारा। तो मैंने थोड़ा सा इसके अंदर पानी ऐड कर दिया है, थोड़ा गीला गीला हो गया है। तो दो मिनट के लिए इसको सौते करेंगे अच्छे से, देखिए, ताकि ये जो है थोड़ा सा ऑयल रिलीज़ कर दे। थोड़ा सा ऑयल दिख रहा है ना, बबल्स दिख रहे हैं हमको। तो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे अपनी सेजवान सॉस, जो इसके स्वाद को बहुत टेस्ट इसका अच्छे से आ जाता है। तो आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, स्किप कर देना, क्योंकि क्या होता है ना कि भर के जब हम मसाला बनाते हैं तो वो थोड़ा चटपटा होना चाहिए, तो वही अच्छा लगता है। तो मसाला हमारा बन के रेडी हो गया है। हम इसके अंदर ऐड कर देंगे हमारे जो हमने हाथ से फोड़े हुए थे आलू। तो मैं इसको सबको मिक्स कर दूंगी। तो देखिए सारे जो हमारे आलू है अच्छे से मिक्स हो गए हैं, एक दूसरे के अंदर लुटपुट से हो गए हैं सारे। और जो मोटे मोटे दिख रहे हैं उसको चम्मच की सहायता से आप दबा दबा के जो है बना सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से जो है ये बन रहा है। तो इसको पाँच मिनट के लिए गैस के ऊपर हमें पकाना है। जब तक हमारे आलू पक रहे हैं तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, वीडियो अगर पसंद आए, और सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने मेरा चैनल पहली बार देखा है तो। तो मैं इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक प्लेट में। देखिए है धुआं भी कितना ज़्यादा आ रहा है कैमरे पे। तो देखिए कितने अच्छे से ही बन गया है। तो इसको ठंडा होने के बाद हम डालेंगे अपनी शिमला मिर्च के अंदर। तो ये ठंडा हो चुका है। वैसे आप गर्म भी डाल सकते हो, गर्म में थोड़ी सी दिक्कत होती है ना कि हाथ में लगेगा, फिर हमें चम्मच से डालना पड़ता है। तो आपको तो पता ही है मैं हर चीज़ जो है अपने हाथ अच्छे मानती हूँ, तो हाथ से ही अच्छे से इसको हमें फील करना होता है, दबा दबा के कोने कोने पे इसको हम फील कर देंगे अच्छे से दबा के। तो देखिए कैसे मैं दबा के जो है इसको अच्छे से फिल कर दे रही हूँ।
अच्छे से हम एक एक करके जो है ना फिल कर देंगे। अगर आपने पहला मेरा चैनल पहली बार देखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है मुझको कि मेरे जो है जनता ऑडियंस जो है वो मतलब मेरे साथ जुड़ रही है ज़्यादा से ज़्यादा और उनको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है। तो मैं सारी देखिए कैसे शिमला मिर्च भर रही हूँ ना, तो ऐसे ही आपको भी भरना है। तो फटाफट से एक लाइक कर दीजिए, प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करो, मुझे अच्छा लगता है, मुझे एक मोटिवेशन मिलता है, एक अच्छा सा लगता है कि चलो ऑडियंस जो है वो मेरी वीडियोस वगैरह अच्छे से देख रही है और उनको मेरी वीडियोस जो है समझ में आ रही है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो कौन सी लेके आऊँ प्लीज़ आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। तो आप कमेंट्स नहीं करते ना, थोड़ा सा दिक्कत लगता है कि पता नहीं देखी नहीं देखी वीडियो, समझ नहीं आता। तो ऐसी हम सारी जो है अपनी शिमला मिर्च जो है भर के रेडी कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे से मैं भर रही हूँ ना शिमला मिर्च। तो ऐसी ही सबको सारी शिमला मिर्च जो है भर के रेडी कर लेनी है। तो देखिए सारी शिमला मिर्च मैंने भर के जो है वो रेडी कर ली है। देखिए कितने अच्छे से सारी शिमला मिर्च जो है भर गई है। तो आप इसके ऊपर जो है वो देखिए जो हमने वो काट के ढक्कन सा लगाया था वो मैंने एक साइड में लगा दिया है। तो अब मैं कढ़ाई के अंदर डाल दूँगी एक चम्मच ऑयल, देखिए, और गैस को कर दूँगी थोड़ा सा तेज। और देखो बनने के लिए कितने अच्छे से रेडी लग रही है ना, कितनी देखने में कितना टेस्टी लग रही है, बिना बने तो बनने के बाद कितना टेस्टी लगेगी। तो हमारा तेल जो है गर्म हो गया है, मैं इसके अंदर डाल दूँगी जीरा। बट मुझे लग रहा है कि इसके अंदर शिमला मिर्च आएगी नहीं तो मुझे ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। चलिए लेट्स सी, देखते हैं आती है नहीं आती। तो देखिए मैंने जो है इसके अंदर शिमला मिर्च डाल दी है। उस कढ़ाई के अंदर जो हमारी शिमला मिर्च जो है हमारी आ नहीं रही थी, तो मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है इसके अंदर, ताकि ये अच्छे से जो है हमारी सीख सके। तो हमको इसको अलट पलट करके ही सेकना है। अभी तेल ज़्यादा गर्म नहीं है तो इसलिए मैं हाथ लगा रही हूँ, नहीं तो गर्म होता तो आप सोचोगे हाथ से ही कर रही है। बस जब गर्म होगा तो हम इसको सही करके लगाएंगे। इसकी लिड लगा के हम इसको थोड़ा सा मध्य गैस पे ही जो हमें पकने देना है। तो ढक्कन लगा के हम इसको रख देंगे। पाँच दस मिनट हो गई है तो मैं इसको देख लेती हूँ। तो देखिए थोड़ी थोड़ी सी हमारी जो शिमला मिर्च है वो पकना स्टार्ट हो गई है। थोड़ा सा टाइम लगता है इसको पकने में, बट इसको अलट पलट करके हम अच्छे से पकने के लिए रख देंगे। देखिए कितने अच्छे से ये सॉफ्ट हो रही है। थोड़ा आराम से करना क्योंकि इसके अंदर से छींटे बड़ी आ रही है। जो आलू होते हैं ना वो आलू छिट्टे विट्टे मारते रहते हैं। तो देखिए दस मिनट हो गए हैं, हमारी शिमला मिर्च कितनी अच्छे से पक के रेडी हो चुकी है। चारों तरफ से देखिए अच्छे से ये पक गई है। तो देखिए थोड़ा सा नीचे से थोड़ा कच्चा लग रहा है तो इसको ऐसे खड़ा करके रख के और हम इसको पकने के लिए रख देंगे थोड़ा सा। और मोस्टली हमारी शिमला मिर्च जो है वो पक गई है, कोई कोई नहीं पकी है तो उसको हम ऐसे करके पकाएंगे। पाँच मिनट और इसको पकाना है। तो देखिए पाँच मिनट बाद जो है हमारी शिमला मिर्च जो है कितने अच्छे से पक गई है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे।
देखिए मैंने सर्व करके आपको दिखाई है। तो अगर आपको मेरी ये शिमला मिर्च की रेसिपी अच्छी लग रही है, अगर आपको मेरी नई नई वीडियो देखनी है तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपने मेरा चैनल पहली बार देखा है तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाना प्लीज़। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करके और कमेंट्स ज़रूर करना आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। तो फटाफट से लाइक कर दीजिए एक और एक सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.